नेक्स्ट हम लोग देखने वाले हैं फिजियोलॉजी में another most important topic endocrinology में function of growth hormone. Function of growth hormone, हमारी बॉडी में जो growth hormone है वो कैसे फंक्शन करता है, हमारी बॉडी में जो लगातार जो growth hormone निकल रहा है वो क्या करता है, ठीक है। तो इससे पहले जो मैंने एक वीडियो बनाया था इंटीरियर पिट्यूटरी, उसमें बेसिक मैंने आपको पूरा बताया है कि growth hormone कैसे फॉर्म होता है। तो पहले हम लोग शॉर्ट में रिवाइज कर लेते हैं। जो growth hormone होता है वो एंटीरियर पिट्यूटरी से सिक्रीट होता है, लेकिन उस एंटीरियर पिट्यूटरी से सिक्रीट करने के लिए, वहाँ उसको रिलीज कराने के लिए इम्पॉर्टेंट रिलीजिंग हार्मोन्स वहाँ आते हैं और वो आते हैं आपके हाइपोथैलेमस से, ठीक है। तो हाइपोथैलेमस में एक इम्पॉर्टेंट टाइप का न्यूक्लियस होता है, इसका नाम होता है वेंट्रोमीडियल न्यूक्लियस। तो हाइपोथैलेमस में एक न्यूक्लियस है जिसका नाम है वेंट्रोमीडियल न्यूक्लियस। वो वेंट्रोमीडियल न्यूक्लियस जो है वो दो इंपॉर्टेंट टाइप के हार्मोन्स रिलीज करता है। स्पेसिफिक हम बात करें growth hormone की बात करेंगे तो पहला वो रिलीज करता है growth hormone या growth releasing hormone, growth hormones को रिलीजिंग करने वाले factor, growth hormone releasing factor, growth hormone releasing factor release करता है। और जो growth hormone releasing फैक्टर जो है आपका वेंट्रोमीडियल न्यूक्लियस से निकलता है, निकल कर कहाँ आता है आपका क्या हाइपोथैलेमस में स्पेसिफिक टाइप की जो कैपिलरी होती हैं, हाइपोथैलेमिक कैपिलरीज होती हैं, वहाँ से निकल कर वो जाता है नीचे की ओर, ये पोर्टल वेन बोलते हैं, मैंने पहले वीडियो में बताया है। और वहाँ से नीचे की ओर आता है और यहाँ पर जो कैपिलरीज वहाँ पहुँचता है, उस कैपिलरीज से वो निकल कर बाहर जाता है इंटर आपके pituitary gland, anterior pituitary gland के स्पेस में, और वो वहाँ पर जो स्पेसिफिक टाइप की सेल्स होती हैं जिसमें रिसेप्टर्स होते हैं किसके लिए, आपके ग्रोथ हार्मोन्स रिलीजिंग फैक्टर्स के लिए। जो ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग फैक्टर जो आपका वेंट्रोमीडियल न्यूक्लियस से आई है, उससे बाइंड होने के लिए स्पेसिफिक रिसेप्टर वाली सेल्स होती है, इसका नाम होता है सोमेटोट्रॉप सेल्स। जो सोमेटोट्रॉप सेल्स है उससे ग्रोथ रिलीजिंग हार्मोन जो फैक्टर है वो आके जुड़ता है। जितनी भी चीज दिख रही पूरी की पूरी ऐसी बहुत सारी वहाँ पर सोमेटोट्रॉप सेल्स होती हैं और सबसे क्या होता है वो जाकर बाइंड होता है। जैसे उससे बाइंड होता है तो बाइंड होने के बाद ये जो सेल होती है सोमेटोट्रॉप सेल्स होती हैं, ये इम्पॉर्टेंट टाइप का इम्पॉर्टेंट टाइप का क्या करती है, हार्मोन रिलीज करती है जिसका नाम होता है ग्रोथ हार्मोन्स। ये क्या निकालती हैं, रिलीज करवाती हैं, सिक्रीट करती हैं ग्रोथ हार्मोन्स। तो वेंट्रोमीडियल न्यूक्लियस से जो ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग फैक्टर आया था वो इन सेल से, सोमेटोट्रॉप सेल से ग्रोथ हार्मोन्स को बनवा के रिलीज करवाती हैं और जैसे रिलीज होकर वो ब्लड में जाता है और ब्लड में जाने के बाद ये जो ग्रोथ हार्मोन है क्या करता है, ब्लड में जाने के बाद ये जो ग्रोथ हार्मोन करता क्या है, ठीक है। एक चीज़ बता दूं मैं आपको, ये जो ग्रोथ हार्मोन है ये डायरेक्टली हमारी बॉडी की डिफरेंट जगह, डिफरेंट पार्ट पे, डिफरेंट सेल्स पे जाके काम करता है, फंक्शन करता है, वो हम लोग आगे देखेंगे। इसके अलावा जो ग्रोथ हार्मोन है वो कुछ स्मॉल नंबर में, जो स्मॉल क्वांटिटी में जो ग्रोथ हार्मोन है वो कहाँ पहुँचता है, लीवर में पहुँचता है। और लीवर में जाने के बाद, लीवर में जाने के बाद लीवर की सेल इस ग्रोथ हार्मोन्स को लेती हैं, मतलब हेपेटोसाइट सेल्स लेती हैं और फाइनली फॉर्म करती हैं सोमेटोमेडिन। क्या फॉर्म करती हैं? सोमेटोमेडिन फॉर्म करती हैं। क्या फॉर्म करती हैं? सोमेटोमेडिन फॉर्म करती हैं। और ये सोमेटोमेडिन भी क्या है, लाइक ग्रोथ हार्मोन अपना फंक्शन दिखाता है, ठीक है। तो डायरेक्टली जो ग्रोथ हार्मोन बना है वो भी हमारे बॉडी में जाके काम करेगा, लेकिन इसमें से स्मॉल नंबर ऑफ जो ग्रोथ हार्मोन है वो लीवर में जाकर उसको सोमेटोमेडिन में कन्वर्ट करती है लीवर सेल्स। और जो सोमेटोमेडिन है वो भी कैसा करता है, आपके ग्रोथ हार्मोन लाइक फंक्शन करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन भी बन गया और ग्रोथ हार्मोन की सहायता से एक और चीज बन गया, सोमेटोमेडिन नाम का हार्मोन बन गया जो लीवर में बनता है, हेपेटोसाइट सेल से बनता है, ठीक है। अब ये जो ग्रोथ हार्मोन बना है वो एग्जैक्टली क्या होता है, आपका प्रोटीन इन नेचर का होता है। किस नेचर का होता है? प्रोटीन इन नेचर का होता है। इसमें वन नाइन वन, एक सौ इक्यानवे, वन नाइन्टी वन एमिनो एसिड्स होते हैं। सिंगल पॉलीपेप्टाइड चेन होती है। 191 जो एमिनो एसिड्स होते हैं वो सिंगल एक चेन में बने होते हैं। इसका मॉलिक्यूलर वेट करीब करीब 22,000 होता है, ठीक है। फिर से बात कर रहे हैं, ये प्रोटीन इन नेचर का होता है, सोमेटोमेडिन भी प्रोटीन इन नेचर का होता है। जो ग्रोथ हार्मोन होता है उसका मॉलिक्यूलर वेट करीब करीब 22,000 होता है। ये इसमें 191 एमिनो एसिड्स होते हैं, वो सिंगल पॉलीपेप्टाइड चेन्स में लगे होते हैं, अरेंज होते हैं। चारों के चारों गवर्नमेंट जॉब के क्वेश्चन है। ग्रोथ हार्मोन प्रोटीन नेचर का है, सोमेटोमेडिन प्रोटीन नेचर का है, ग्रोथ हार्मोन का मॉलिक्यूलर वेट 22,000 है, सिंगल पॉलीपेप्टाइड चेन में होता है, 191 एमिनो एसिड्स उसमें होते हैं, ठीक है। तो ये इसकी बेसिक केमिस्ट्री है जो आपको पता होनी चाहिए। अब हम देखते हैं exactly function of growth hormone. Growth hormone कैसे काम करता है या सोमेटोमेडिन कैसे काम करता है, ठीक है। दोनों के फंक्शन बिल्कुल सेम हैं, लगभग बिल्कुल बराबर हैं। जहां पर सोमेटोमेडिन ज़्यादा स्पेसिफिक काम करता है मैं आपको आगे बता दूंगा। तो पहला जो फंक्शन है ग्रोथ हार्मोन का वो क्या है, ये हमारी बॉडी की जो मसल्स हैं, हमारी बॉडी की मसल्स हैं, वहाँ पे जाता है। growth hormone कहाँ पर आया? ब्लड में आया। ब्लड में आने के बाद हमारी बॉडी की मसल्स में जाता है और मसल्स में जाकर, मसल्स में जाता है और एग्जैक्टली मसल्स में क्या करता है, वो प्रोटीन के, एग्जैक्टली हम जो प्रोटीन खाते हैं, हमने कभी दूध पिया, हमारी बॉडी में गया प्रोटीन, प्रोटीन टूटेगा, टूटने के बाद क्या में कन्वर्ट होगा, एमिनो एसिड में कन्वर्ट होगा। और वो जो एमिनो एसिड्स होते हैं हमारे आंतों से, इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब होते हैं और बॉडी में आ जाते हैं। जैसे ही वो बॉडी में आते हैं, जैसे ही वो हमारी बॉडी में आते हैं तो हमारी बॉडी में एमिनो एसिड्स होते हैं। इस एमिनो एसिड्स का यूज़ growth hormone करता है। हमारी बॉडी में जितना भी एमिनो एसिड जाता है, हमारी बॉडी में जितना भी एमिनो एसिड जाता है, उसका मैक्सिमम यूज़, उसका मैक्सिमम उपयोग कौन करता है? growth hormone करता है। तो growth hormone क्या करता है, उन एमिनो एसिड्स को क्या करता है, हर <clears throat> मसल्स के अंदर लेता है। ठीक है, क्यों लेता है? क्योंकि उसको मसल्स को स्ट्रॉन्ग करना है। एग्जैक्टली हम बोलेंगे मसल्स को स्ट्रॉन्ग करना है, नई सेल का फॉर्मेशन कराना है, नई सेल बनवाना है या मसल्स को स्ट्रॉन्ग करना है, मसल्स की साइज़ को बढ़ाना है, सेल के साइज़ को बढ़ाना है, सेल की संख्या को बढ़ाना है। तो सबके लिए क्या चाहिए हमें? प्रोटीन चाहिए। हमारी बॉडी में नई सेल बनानी है, नई सेल की संख्या बढ़ानी है, नई सेल का साइज़ बढ़ाना है, मसल्स डेवलप डेवलप करनी है, मसल्स बिल्ड करनी है, तो वहाँ पर चाहिए होता है एमिनो एसिड। तो क्या करता है ये जो growth hormone है वो ब्लड से एमिनो एसिड को लेता है। ठीक है, ब्लड से एमिनो एसिड को लेता है, मतलब सेल के अंदर, मसल्स के अंदर, सेल के अंदर, मसल्स के अंदर प्रोटीन के अपटेक, सॉरी एमिनो एसिड के अपटेक, मतलब ब्लड से प्रोटीन एमिनो एसिड को लेगा वो। ब्लड में कौन पड़ा हुआ है आपका? एमिनो एसिड पड़ा हुआ है। वो कहाँ जाएगा? आपके मसल्स के अंदर जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से अंदर जाएगा, किस कारण जाएगा? growth hormone के कारण जाएगा। तो क्या करेगा growth hormone? क्या करता है? Increase uptake of amino acid. Blood से सेल के अंदर, मसल्स के अंदर प्रोटीन को, सॉरी एमिनो एसिड्स को अधिक मात्रा में पहुंचाएगा। ठीक है, जैसे ही एमिनो एसिड अंदर जाता है सेल के अंदर, तो ये सेल के अंदर जाएगा, मसल सेल के अंदर जाएगा, तो एमिनो एसिड क्या होगा, इसका सेल यूज करेगी और यूज करके नया प्रोटीन फॉर्म करेगी। एग्जैक्टली क्या कर रहा है, जो growth hormone है वो नया प्रोटीन बना रहा है। growth hormone क्या कर रहा है, एमिनो एसिड का उपयोग करके नया प्रोटीन बनाता है। तो ब्लड में जो एमिनो एसिड घूम रहे हैं उसको लेगा, मसल्स के अंदर आएगा, एमिनो एसिड पहुंच जाएगा, अधिक मात्रा में एमिनो एसिड पहुंचाएगा क्योंकि डिमांड जितनी ज़्यादा हो उतना वो पहुंच, जितनी डिमांड होगी उतनी पहुंचाएगा, वहां पहुंचाएगा। एमिनो एसिड को सेल लेगी, सेल क्या करेगी, इस एमिनो एसिड पे क्या करेगी, ट्रांसक्रिप्शन होगा, फिर उसके बाद उसके बाद ट्रांसलेशन की प्रोसेस होती है, और फाइनली फिर क्या बनता है आपका प्रोटीन फॉर्मेशन होता है। आपने पढ़ा होगा बचपन में ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन की प्रोसेस क्या करते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस करता है। और ये पूरा का पूरा कौन करवाता है, one and only growth hormone.
growth hormone क्या करता है? प्रोटीन को लाएगा, ट्रांसक्रिप्शन करवाएगा, ट्रांसलेशन करवाएगा एंड प्रोटीन सिंथेसिस कराएगा और प्रोटीन सिंथेसिस करके प्रोटीन बनेगा और जो नई सेल को, नए सेल के साइज को, मसल्स को बिल्ड करने में हेल्प करेगा। तो पहला फंक्शन क्या कर रहा है वो? मसल्स को डेवलप करने में, नई सेल को बनाने में, मसल्स की संख्या को या मसल्स के अंदर सेल की संख्या को बढ़ाने में कर रहा है। ठीक है, कैसे कर रहा है वो मैंने आपको बताया। आपके एमिनो एसिड के ट्रांसक्रिप्शन को बढ़, सॉरी अपटेक बढ़ाएगा तो ट्रांसले ट्रांसक्रिप्शन बढ़ेगा, ट्रांसलेशन बढ़ेगा, प्रोटीन सिंथेसिस बढ़ेगी। इस प्रकार से वो करता है। तो ये लिखा है एग्जैक्टली ये हमारी बॉडी के अंदर नई सेल को बनाने के लिए, प्रोटीन को बनाने के लिए, मसल्स को बनाने के लिए होता है। इसलिए ये जो इफेक्ट दिखा रहा है इसे हम एनाबॉलिक इफेक्ट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Anabolic function of growth hormone भी बोलते हैं। तो इनने मसल्स में भी काम कर दिया, एक फंक्शन हो गया। उसी को हमने बताया कि वो डेवलप करा तो उसका एक और नाम हो गया एनाबॉलिक इफेक्ट कर दिया। एनाबॉलिक इफेक्ट क्या हो रहा है? इंक्रीज अपटेक, मतलब ब्लड से एमिनो एसिड को कहाँ पहुंचाना है? मसल सेल के अंदर पहुंचाना है। अंदर एमिनो एसिड ज़्यादा पहुंचेगा तो ऑटोमेटिक ट्रांसक्रिप्शन, मतलब इंक्रीज करेगा ट्रांसक्रिप्शन को, इंक्रीज करेगा ट्रांसलेशन को एंड फाइनली प्रोटीन सिंथेसिस को बढ़ा देगा और फाइनली सेल और मसल्स को स्ट्रॉन्ग करेगा। तो ये पहला फंक्शन है, मसल्स को डेवलप करता है, मसल्स को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, आगे बात करेंगे प्रोटीन मेटाबॉलिज्म। सेकेंड फंक्शन इसका होता है प्रोटीन मेटाबॉलिज्म। प्रोटीन मेटाबॉलिज्म, जब भी मेटाबॉलिज्म वर्ड जुड़ गया मतलब हमने जोड़ दिया प्रोटीन मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म मतलब होता है यूज करना। हमारी बॉडी क्या कर रही है, हमने बोला हमारी बॉडी प्रोटीन मेटाबॉलिज्म कर रही है, इसका मतलब हमारी बॉडी करीब प्रोटीन का यूज कर रही है। तो हमारी बॉडी में प्रोटीन का यूज करवाना मतलब प्रोटीन को बनवाना, प्रोटीन का यूज करवाना, प्रोटीन को बनाकर यूज करवाना प्रोटीन मेटाबॉलिज्म कहलाता है। प्रोटीन मेटाबॉलिज्म क्या है? हमारी बॉडी के अंदर एमिनो एसिड्स के द्वारा प्रोटीन बनवाना और प्रोटीन का यूज करवाना। तो हमारी बॉडी के अंदर एमिनो एसिड का यूज करके प्रोटीन कौन बनवा रहा है? growth hormone बनवा रहा है। कैसे बनवा रहा है? Uptake, transcription, translation and finally क्या कर रहा है वो आपका प्रोटीन फॉर्मेशन कर रहा है। तो दूसरा ये फंक्शन जोड़ देंगे हम लोग, प्रोटीन मेटाबॉलिज्म के रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, आगे बात करेंगे कि दोनों में सेम प्रोसेस होगी आपको, लेकिन नाम अलग अलग है। आगे हम बात करेंगे थर्ड एडिपोज टिश्यूज पे। जो हमारी बॉडी में जो हार्मोन होता है growth hormone, वो एडिपोज टिश्यू में जाता है। एडिपोज टिश्यू वो होते हैं जहां पर हमारी बॉडी का ट्राइग्लिसराइड मतलब फैट जमा होता है। हमारी बॉडी को फैट को स्टोर करने वाली जो सेल होती है उन्हें एडिपोसाइट सेल्स बोलते हैं। एडिपोज टिश्यू एडिपोसाइट सेल्स की बनी होती है। एडिपोसाइट सेल्स वो होती हैं जो फैट को स्टोर करके रखती हैं। और फैट किस फॉर्म में स्टोर होता है? ट्राइग्लिसराइड फॉर्म में, ट्राइग्लिसराइड फॉर्म में स्टोर होता है। फिर से हम देखते हैं, हमारी बॉडी में एडिपोज टिश्यू होते हैं, एडिपोसाइट सेल्स के बने होते हैं जो फैट का स्टोरेज करते हैं। किस फॉर्म में करते हैं? ट्राइग्लिसराइड फॉर्म में करते हैं। जैसे ही growth hormone ब्लड में आता है वह एडिपोसाइट एडिपोज टिश्यू में जाता है, एडिपोज टिश्यू से एडिपोसाइट सेल्स में जाता है और वहाँ जाकर एक स्पेसिफिक एंजाइम्स को एक्टिवेट करता है, जिसे हम बोलते हैं ग्रोथ हार्मोन डिपेंडेंट लाइपेज या ग्रोथ हार्मोन स्टिमुलर, मतलब ग्रोथ हार्मोन्स की प्रेजेंस में ग्रोथ हार्मोन पे डिपेंडेंट होने वाला लाइपेज, ऐसा लाइपेज जो ग्रोथ हार्मोन के आने पर ही एक्टिवेट होता है, तो ग्रोथ हार्मोन डिपेंडेंट लाइपेज हम बोलेंगे। तो जो ग्रोथ हार्मोन जाएगा एडिपोज टिश्यू या एडिपोसाइट सेल्स के अंदर, वहाँ पर क्या करेगा, वो लाइपेज को एक्टिवेट करेगा। कौन से लाइपेज को? ग्रोथ हार्मोन डिपेंडिंग लाइपेज को। और जैसे ही लाइपेज एक्टिवेट होता है, लाइपेज का काम क्या होता है, आपके लिपिड को तोड़ने का। तो ये क्या करेगा, एडिपोसाइट सेल्स के अंदर जो ट्राइग्लिसराइड है उसको तोड़ेगा। और जैसे ही वो तोड़ेगा तो तोड़ेगा, जब भी ट्राइग्लिसराइड टूटता है या फैट टूटता है तो क्या बनते हैं, आपके फैटी एसिड्स बनते हैं। क्योंकि आपको बता दूँ, जैसे बहुत सारा एमिनो एसिड जुड़ के क्या बनाता है, प्रोटीन बनाता है। जब प्रोटीन टूटेगा तो फिर से बहुत सारे एमिनो एसिड बनेंगे। वैसे ही बहुत सारा फैटी एसिड जो है आपस में जुड़ के क्या बनाते हैं, फैट बनाते हैं। और जब फैट टूटेगा तो फिर से क्या रिलीज होंगे वहाँ पर, आपके फैटी एसिड्स रिलीज होंगे। तो लार्ज नंबर में क्या होगा, फैटी एसिड्स को रिलीज करवाता है। और वो जो फैटी एसिड जो हमारे एडिपोज टिश्यूज में जो ट्राइग्लिसराइड जमा है, वो वहाँ से फैटी एसिड्स को निकलवाता है और निकलवा के ब्लड में पहुंचाता है। कहाँ पहुंचा देता है वो, ब्लड में पहुंचाता है। और जब वो आपके फ्री फैटी ब्लड में आते हैं तो ब्लड में आने के बाद वो कहाँ पहुंचते हैं, लीवर में पहुंचते हैं। जब लीवर में आपके फ्री फैटी एसिड्स पहुंचते हैं तो लीवर उसको दो तरीके से यूज़ करता है। पहले तो उसका, उसका यूज़ करता है एनर्जी के रूप में, उससे क्या करता है, एनर्जी फॉर्म करवाता है। आपको बता दूँ, हमारी बॉडी में जो प्रोटीन होता है, जो कार्बोहाइड्रेट होता है, जो फैट होता है, ये हमें एनर्जी देते हैं। यदि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट खाएंगे तो चार किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है, एक ग्राम प्रोटीन खाएंगे तो चार किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है। और यदि आपका नाइन, <clears throat> यदि आप जैसे अपने बोला वन ग्राम, वन ग्राम, तो यदि वन ग्राम फैट खाते हैं तो हमको नाइन किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है। एक ग्राम प्रोटीन पे चार किलो कैल, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट पे या शुगर पे चार किलो कैल और एक ग्राम फैट से नाइन किलो कैलोरी, मतलब ज़्यादा एनर्जी का जो सोर्स होता है वो होता है फ्री फैटी एसिड्स होते हैं। और ये एसिटिल को एंजाइम फॉर्म करता है लीवर सेल, और जिसका यूज एनर्जी के रूप में करता है। मतलब लीवर खुद अपने काम करने के लिए एनर्जी के रूप में उपयोग करता है, ठीक है। और दूसरा कुछ नंबर में ये कीटोन में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब कीटोसिस या कीटोजेनिक इफेक्ट के लिए होता है। स्मॉल नंबर में जो आपका फ्री फैटी एसिड्स है वो कीटोन में कन्वर्ट होता है, जिसे हम बोलते हैं कीटोसिस की प्रोसेस। और ये जो इफेक्ट है हम इसे बोलते हैं कीटोजेनिक इफेक्ट। इसे हम क्या बोलते हैं, कीटोजेनिक इफेक्ट। तो जो ग्रोथ हार्मोन है वो क्या कर रहा है, एडिपोसाइट सेल में जा रहा है, जाने के बाद वो क्या कर रहा है, एडिपोसाइट सेल में जा रहा है, जाने के बाद एडिपोसाइट टिश्यू में जा रहा है, साइट सेल के अंदर जा रहा है, लाइपेज को एक्टिवेट कर रहा है, ट्राइग्लिसराइड को तोड़ रहा है, फ्री फैटी एसिड निकल रहे हैं, ब्लड में जा रहे हैं, लीवर में पहुंचेंगे, एसिटाइल कोएंजाइम बनेगा एनर्जी के रूप में, वो यूज कर लेगा लीवर सेल, और कुछ को कीटोन बॉडी में कन्वर्ट कर दे, इसे हम बोलेंगे कीटोसिस, और जो कीटोसिस है इसे हम बोलेंगे कीटोजेनिक इफेक्ट। ठीक है, तो एडिपोज टिश्यू में इफेक्ट कर रहा है, टिश्यू में इफेक्ट कर रहा है, ब्रेक डाउन कर रहा है, तोड़ रहा है, यहाँ पर तोड़ने का काम कर रहा है, इसलिए इसका नाम होता है कैटाबॉलिक इफेक्ट। तो हमारा जो growth hormone है प्रोटीन में एनाबॉलिक इफेक्ट दिखाता है और फैट में कैटाबॉलिक इफेक्ट दिखाता है। इंपॉर्टेंटली याद रखना है, प्रोटीन में एनाबॉलिक इफेक्ट, फैट में कैटाबॉलिक इफेक्ट दिखाता है। इसके अलावा मैंने आपको बताया कीटोजेनिक इफेक्ट क्यों, क्योंकि वो कीटोन में कन्वर्ट करता है लीवर। क्यों हो रहा है? क्योंकि growth hormone के कारण ही हो रहा है। ठीक है, तो growth hormone एडिपोज टिश्यू में इफेक्ट करके क्या कर रहा है बताया मैंने आपको, उस इफेक्ट को हमने क्या बोल दिया, कैटाबॉलिक इफेक्ट बोल दिया। और लास्ट में एक चीज मिल रहा है यहाँ पर, कीटोजेनिक इफेक्ट भी हमको मिल रहा है। ठीक है, कि उस सब शॉर्ट नोट्स में आ सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब में बहुत सारे क्वेश्चन आपके यहाँ से बन सकते हैं। नेक्स्ट हम फंक्शन देखेंगे फैट मेटाबॉलिज्म। ठीक है, तो एग्जैक्टली फैट मेटाबॉलिज्म के दो पार्ट होते हैं, एक होता है एनाबॉलिज्म, एक होता है कैटाबॉलिज्म। फैट को बनाने वाला, फैट को तोड़ने वाला। तो यहाँ पर जो growth hormone है वो फैट को तोड़ने वाला, फैट को तोड़ने वाला काम कर रहा है। जो हमने वहां पढ़ा, जो हमने एडिपोसाइट वाला जो पढ़ा, वही चीज आपको लिखना है कि जो लीवर, जो आपका growth hormone है वो फैट के ऊपर कैटाबॉलिक इफेक्ट दिखाता है, फैट को तोड़ता है, फैटी एसिड्स फॉर्म करता है, ब्लड में आते हैं, लीवर में जाता है, एसिटिल कोएंजाइम में कन्वर्ट होगा, लीवर उसका यूज कर लेगा और स्मॉल नंबर में कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसे हम कीटोसिस बोल देंगे। और इस इफेक्ट को हम क्या बोल देंगे, कीटोजेनिक इफेक्ट हम बोल देंगे। तो ये आपका हो गया। जैसे मैंने आपको मसल्स और प्रोटीन ले लिया था, वैसे ही फैट, एडिपोज टिश्यू और फैट ले लिया। आगे हम बात करते हैं पांचवा इफेक्ट जो है इसका कार्बोहाइड्रेट पे होता है, या कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म की हम बात करेंगे। क्या होता है, जो growth hormone होता है वो कार्बोहाइड्रेट को, कार्बोहाइड्रेट मतलब शुगर को, मतलब ग्लूकोज को, ग्लूकोज कहाँ पर होता है आपके, ये जो ग्लूकोज है ब्लड में पड़ा हुआ है, आपने खाया और ग्लूकोज ब्लड में पड़ा हुआ है। ये जो ग्लूकोज है कहाँ जाता है, हमारी बॉडी में सेल के अंदर जाता है। लेकिन इस ग्लूकोज को सेल के अंदर जाने से रोकता है, इस ग्लूकोज को सेल के अंदर जाने से रोकता है कौन, growth hormone. Growth hormone जो है इस ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को सेल के अंदर जाने से रोकता है। कैसे, ठीक है, कैसे रोकता है? तो जो मैंने आपको बताया कि अभी हमारी सेल में प्रोटीन जो है उसका एनाबॉलिक इफेक्ट दिखा रहा है, लिपिड में कैटाबॉलिक इफेक्ट दिखा रहा है, ठीक है ना। तो खासकर जो इसका कैटाबॉलिक इफेक्ट होता है उसमें क्या बताया था मैंने आपको कि जब growth hormone आएगा तो लार्ज नंबर में क्या करेगा, ब्लड में फ्री फैटी एसिड को लेके आता है। ये जो लार्ज नंबर में फ्री फैटी एसिड्स आते हैं ये क्या करते हैं, इस ग्लूकोज को, इस ग्लूकोज को, इस ग्लूकोज को क्या करते हैं, सेल के अंदर जाने से रोकते हैं, ठीक है। तो पहले हम फिर से देखते हैं कि जो growth hormone होता है वो क्या करता है, ग्लूकोज को सेल के अंदर जाने से रोकता है। जब ग्लूकोज को सेल के अंदर जाने से रोकेगा तो ग्लूकोज की मात्रा क्या होगी, ब्लड में बढ़ जाएगी।
जब ग्लूकोज उपयोगी नहीं होगा तो ग्लूकोज कहाँ पड़ा होगा? आपके ब्लड में पड़ा होगा। ब्लड में पड़ा होगा तो ग्लूकोज का लेवल बढ़ेगा, और ग्लूकोज का लेवल जैसे ही बढ़ता है, जैसे ही ग्लूकोज का लेवल बढ़ता है तो एक इंपॉर्टेंट नाम का हार्मोन निकलता है, इसका नाम होता है इंसुलिन। वो जो ग्लूकोज बढ़ेगा उसकी जो थ्रेशोल्ड है वो पेनक्रियास की बीटा सेल को मालूम चलेगा, और पेनक्रियास की बीटा सेल स्टिमुलेट होकर लार्ज नंबर में इंसुलिन निकालेगी। और जैसे इंसुलिन निकल के आएगा उसका काम क्या होगा? एग्जैक्टली ग्लूकोज को सेल के अंदर पहुंचाने का। ठीक, तो ज्यादा ग्लूकोज हुआ तो कौन निकल के आया? इंसुलिन निकल के आया। इंसुलिन निकल के आया तो इंसुलिन क्या करेगा? इस ग्लूकोज को सेल के अंदर पहुंचाने का काम करेगा। लेकिन, लेकिन ये जो ग्लूकोज है, वो जो इंसुलिन है वो इस ग्लूकोज को अंदर आने से, मतलब ग्लूकोज, इंसुलिन क्या करेगा? ग्लूकोज को अंदर पहुंचाएगा। लेकिन ये जो फ्री फैटी एसिड्स होते हैं वो इंसुलिन के इस फंक्शन को, इस फंक्शन को ब्रेक कर देते हैं। मतलब जो इंसुलिन का फंक्शन है ग्लूकोज को ब्लड से लेकर उठाकर सेल के अंदर पहुंचाने का, तो उस फंक्शन को रोक देता है कौन? Free fatty acids. तो जब growth hormone जो है वो इस प्रकार से हमारी बॉडी के अंदर मेंटेन करता है, जो शुगर के लेवल को अंदर जाने से या शुगर के लेवल को बॉडी में ब्लड में बढ़ाता है, मीन्स हाइपरग्लाइसीमिया, डायबिटिक कंडीशन एक बना देता है कौन? शुगर, सॉरी ग्लू, जो आपका growth hormone है वो क्या करता है हमारी बॉडी में शुगर जैसी कंडीशन पहुंचा देता है, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं डायबिटोजेनिक इफेक्ट हम बोलते हैं, ठीक है। लेकिन आपको बता दूं मैं, ये जो ये वाला जो डायबिटोजेनिक इफेक्ट जो होता है, नॉर्मल growth hormone जब हमारी बॉडी में प्रोड्यूस होता है तब हमको ऐसा नहीं मिलता है। लेकिन जिसकी बॉडी में बहुत ज़्यादा मात्रा में, एबनॉर्मल मात्रा में ग्रोथ हार्मोन्स निकलता है, उन लोगों में, उन लोगों में डायबिटोजेनिक इफेक्ट हमको मिलेगा, ठीक है। जनरली जो growth hormone होता है वो आपके प्रोटीन और एडिपोज टिश्यू पे स्ट्रांगली वर्क करता है, शुगर पे उसका वर्क नहीं करता है, क्योंकि मैक्सिमम तो वहाँ यूज हो जाता है, बहुत कम नंबर में यहाँ यूज होता है। लेकिन जिसमें एबनॉर्मली एक्सेसिव अमाउंट में बनेगा तो जो यहाँ पर यूज हुआ आपके एडिपोज टिश्यू में, प्रोटीन में, उसके अलावा भी एक्स्ट्रा बचा रहेगा, तो वो आपका डायबिटोजेनिक इफेक्ट दिखाएगा। मतलब बॉडी के अंदर ब्लड का लेवल में, ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ाएगा, हाइपरग्लाइसीमिया ले आएगा, और इसे ही हम क्या बोलेंगे? डायबिटोजेनिक इफेक्ट बोलेंगे। तो आपको याद रखना है कि यदि ज़्यादा मात्रा में ग्लूकोज आपका growth hormone आएगा तभी आपको डायबिटिक, डायबिटोजेनिक इफेक्ट दिखाएगा। नॉर्मली ये शुगर को सेल के अंदर से रोकता है। कुल मिलाकर मैं आपको बोलूँगा कि जो आपका growth hormone होता है वो हमारी बॉडी में एनर्जी के लिए फैटी एसिड्स का यूज़ करवाता है, ठीक है, शुगर को ना जाकर फैटी एसिड से यूज़ करवाता है, ठीक है। तो ये तीसरा ये इंपॉर्टेंट है, शुगर पे क्या काम करता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बोन पे क्या काम करता है, बोन फंक्शन। ये बोन के लिए, बोन की ग्रोथ के लिए, बोन की लेंथ को बढ़ाने के लिए, बोन को थिक मोटा करने के लिए, बोन की लंबाई बढ़ाने के लिए, बोन को अब फंक्शन लिखेंगे तो बोन की हाइट बढ़ाने के लिए, बोन की ग्रोथ के लिए, बोन की चौड़ाई बढ़ाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जब छोटे बच्चे से बड़ा हम होते हैं तो हमारी हाइट बढ़ती है, वो वन एंड ओनली किस कारण से होती है? growth hormone के कारण होती है। आपको बता दूं जो growth hormone होता है वो बोन में कहाँ काम करता है। आपको बता दें हमारी बोन जो होती है ऐसी होती है और बोन में तीन पार्ट होते हैं। जो दोनों एंड आपको ये दिख रहे हैं बाहरी एंड, हम इन्हें बोलते हैं इपीफाइसिस बोलते हैं। बीच वाला जो दिख रहा है इसे हम डायफाइसिस बोलते हैं। और इस इपीफाइसिस, इपीफाइसिस डायफाइसिस के बीच में एक विशेष प्रकार की प्लेट होती है जिसे हम बोलते हैं मेटाफाइसियल प्लेट। मेटाफाइसियल प्लेट बोलते हैं। दोनों एंड में क्या है? एपिफाइसियल, आपका एपिफाइसिस है बोन, बीच में होती डायफाइसिस, ठीक है। इस एपिफाइसिस और डायफाइसिस, एपिफाइसिस डायफाइसिस के बीच में दो प्लेट दिख रही हैं, इन्हें हम बोलते हैं मेटाफाइसियल, मेटाफाइसियल प्लेट बोलते हैं। यही ग्रोथ प्लेट कहलाती है, यही बोन की ग्रोथ वाली प्लेट कहलाती है, यही जो पार्ट होता है बोन का ग्रोथ करता है। मतलब ये जो मेटाफाइसियल प्लेट होती है यही ग्रो करके चौड़ी, लंबी लंबी लंबी, मतलब जितनी ये चौड़ी होगी तो आपकी हाइट बढ़ते जाएगी। यही प्लेट ग्रो करती है आपके ग्रोथ हार्मोन्स के कारण, क्योंकि जो growth hormone होता है वो इस प्लेट पे काम करता है। इस प्लेट की जो मेटाफाइसियल प्लेट की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर जो सेल होती है उसका नाम होता है कॉन्ड्रोसाइट्स। क्या नाम होता है? कॉन्ड्रोसाइट्स। मतलब बोन की कॉन्ड्रोसाइट सेल्स पे ये काम करता है, बोन की कॉन्ड्रोसाइट सेल्स पे काम करता है। जो कॉन्ड्रोसाइट सेल्स होती हैं वो कहाँ होती हैं? मेटाफाइसियल प्लेट पे होती हैं। growth hormone आता है, मेटाफाइसियल प्लेट पे काम करता है, मतलब कॉन्ड्रोसाइट्स पे काम करता है, कॉन्ड्रोसाइट्स को कॉन्ड्रोब्लास्ट में कन्वर्ट करता है। कॉन्ड्रोब्लास्ट क्या करती हैं, क्या फॉर्म करती हैं? कोलेजन फॉर्म करती हैं एंड कार्टिलेज फॉर्म करती हैं, कार्टिलेज मटेरियल फॉर्म करती हैं। कोलेजन और कार्टिलेज यहाँ बनने लगता है और यहाँ पर इस कोलेजन कार्टिलेज पे आप पे आकर कैल्शियम जमा हो जाता है और फाइनली बोन बन जाती है। इस प्रकार से हमारी बॉडी में जो हाइट बढ़ने की जो प्रोसेस होती है वो मेटाफाइसियल प्लेट के कारण होती है, क्योंकि वहाँ होता है कॉन्ड्रोब्लास्ट, कॉन्ड्रोब्लास्ट से कॉन्ड्रो सॉरी कॉन्ड्रोसाइट्स होते हैं, कॉन्ड्रोसाइट कॉन्ड्रोब्लास्ट में कन्वर्ट होता है growth hormone के कारण। तो growth hormone कहाँ पहुंचेगा? बोन में जाएगा, मेटाफिसियल प्लेट पे जाएगा, कॉन्ड्रोसाइट पे काम करेगा, कॉन्ड्रोब्लास्ट को बनाएगा, कॉन्ड्रोसाइट से कॉन्ड्रोब्लास्ट बनेगा, कॉन्ड्रोब्लास्ट क्या बनाएगा? कोलेजन एंड कार्टिलेज फॉर्म करेगा, जिसपे कैल्शियम जाके जमा हो जाएगा। विटामिन के टू की हेल्प से विटामिन के टू क्या करेगा? ब्लड से कैल्शियम को वहाँ जमा करवाएगा और वहाँ पर नई बोन बन जाएगी। और जैसे जैसे आपकी कॉन्ड्रोसाइट कॉन्ड्रोब्लास्ट में बनेगा उतनी अधिक मात्रा में कोलेजन बनेगा, उतनी मात्रा में कैल्शियम जमा होगा और आपकी वो जो प्लेट चौड़ी होते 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 आपकी बोन को लंबा कर देगा, आपकी हाइट को बढ़ा देगा। ये प्रोसेस होती है बोन की हाइट को, बोन की ग्रोथ को, बोन की थिकनेस को बढ़ाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? आपकी growth hormone होता है। जब आपकी मेटाफाइसियल प्लेट जो है, मतलब एक जैसे आप एक अठारह साल के बाद आपकी जो हाइट बढ़ना तो कम हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि जो प्लेट की जो मैक्सिमम जो ग्रोथ होती है या वहाँ के जो कॉन्ड्रियो जो ब्लास्ट सेल्स होती हैं, जो कॉन्ड्रोसाइट सेल्स होती हैं, उनकी एक्टिविटी कम हो जाती है, ठीक है। तो वो क्या होती है, लंबाई तो नहीं बढ़ाती, हो सकता है चौड़ाई बढ़ा सकती है अकॉर्डिंग टू कंडीशन, ठीक है। तो growth hormone इस प्रकार से काम करता है बोन पे। आगे बात करते हैं सातवां जो फंक्शन इसका एनाबॉलिक फंक्शन मैंने आपको बताया। एनाबॉलिक मतलब प्रोटीन बनाने वाला, सेल बनाने वाला, प्रोटीन एमिनो एसिड का उपयोग करके प्रोटीन बनाने वाला एनाबॉलिक इफेक्ट हो गया। कैटाबॉलिक इफेक्ट मतलब क्या हो रहा है, growth hormone क्या कर रहा है, लिपिड को तोड़ता है फ्री फैटी एसिड्स में। एनाबॉलिक में क्या हो गया, एमिनो एसिड से क्या बन गया, प्रोटीन बन गया। कैटाबॉलिक में क्या हो गया, प्रोटीन फैट से क्या बने, आपके फ्री फैटी एसिड बन गए। ये कैटाबॉलिक इफेक्ट कहलाएगा, तोड़ने वाला। डायबिटोजेनिक इफेक्ट क्या हो रहा है, जिन लोगों में excessive abnormal secretion of growth hormone होगा उन लोगों में क्या होगा, शुगर जो है, जो आपका ग्लूकोज है वो ब्लड से सेल के अंदर नहीं जा पाएगा, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में शुगर आपका growth hormone होगा तो ज़्यादा मात्रा में आपके फ्री फैटी एसिड्स होंगे और जो इंसुलिन का फंक्शन उसको ब्रेक कर देंगे, आपका जो शुगर है वो सेल के अंदर नहीं जा पाएगा, वहीं जड़ा जमा रहेगा। ग्लाइसेमिक मतलब ग्लूकोज जो आपका हाइपरग्लाइसीमिया प्रोड्यूस कर देगा, डायबिटीज टाइप की कंडीशन प्रोड्यूस कर देगा, ठीक है। और लास्ट में कीटोजेनिक इफेक्ट मैंने आपको बताया था, नॉर्मली जितना जो आपका growth hormone होता है वो फ्री फैटी एसिड फॉर्म करता है, फ्री फैटी एसिड जो लीवर में जाता है और लीवर क्या करता है उससे कीटोन बनाता है, जिसे हम कीटोसिस बोलते हैं, और एग्जैक्टली वो क्या है, कीटोजेनिक इफेक्ट कहलाता है। इस प्रकार से टोटल दस फंक्शन उसके हैं, आपको एग्जाम में लिखना है। Muscular development, muscles development, protein metabolism पे, एडिपोज टिश्यू पे, फैट मेटाबॉलिज्म में, ठीक है, शुगर में, शुगर मेटाबॉलिज्म में, बोन डेवलपमेंट में, anabolic function, protein formation, catabolic function, breakdown of lipid, ठीक है, डायबिटोजेनिक इफेक्ट जिसमें ज़्यादा मात्रा में आपका growth hormone निकलेगा उसमें आपको मिलेगा, एंड लास्ट में कीटोजेनिक इफेक्ट जो आपको लीवर में फैटी एसिड का यूज़ करके कीटोन बनाने में आपको मिलता है, ठीक है। इस प्रकार दस इंपॉर्टेंट ये जो है आपके फंक्शन है किसके, growth hormone के। एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं आपको, जो बोन की हम बात कर रहे हैं उस बोन में growth hormone से जो सोमेटोमेडिन बना था वो ज़्यादा काम करता है। सोमेटोमेडिन का फंक्शन भी है तब भी आप पूरे ही लिख दीजिए, सोमेटोमेडिन के फंक्शन भी यही दस के दस हैं, growth hormone के फंक्शन भी दस के दस हैं। और विशेषकर हम बात करें तो बोन के जो कॉन्ड्रोब्लास्ट सेल्स में उसमें ज़्यादा इफेक्टिव होता है डायरेक्ट growth hormone की तुलना में सोमेटोमेडिन। लीवर अच्छा होगा, सोमेटोमेडिन बनेगा, हाइट अच्छी बढ़ेगी बच्चे की। बच्चे की हाइट बढ़वानी है तो आपको हेल्दी रखना है लीवर को, liver healthy, growth hormone somatomedin बनेगा और आपका जो आपकी जो भी सेल है, जो आपकी बोन की हाइट है, वो आपकी बढ़ती रहेगी। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो है आपको एग्जाम की व्यू से फंक्शन ऑफ growth hormone. यदि आपको कोई क्वेश्चन तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और इस प्रकार के वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब।